सारी दुनिया की समस्या करोना वाइरस है और मेरी समस्या यह है कि मेरे फॉलोवर्स क्यों नहीं बढ़ रहे है कि मेरे खुछपल पड़के हुए है भाई कल एक लड़की का मैसेज आया और बोली आप बहुत क्यूट हो और फिर मैंने ब्लॉग कर दिया क्यों मेरे साथ रहना चाहती हूं बोलो मैं तेरे दिल में रहना चाहती हूं अहां रह लो लेकिन बाड़ा टाइम पे दे देना पांच हजार रुप्या महीना फूल है गुलाब का नशा है शराफ का यह मास्क लगा यह क्या घरतर बापका नहीं तुमने मुझे क्या समझ रख गरीब नला पिखारी हां नहीं ओ तो शॉबिंग कराने ले चलो फिर नहीं मैं बोला था क्या खूब पेचान है तुमने यह तुम्हारी रोज रोज की चिक-चिक से मैं तंग आ चुका हूँ अब मुझे सांती के साथ रहने दो और अब सांती के साथ रहना चाहते हो तो मुझे भी आन आज का ग्यान अगर लड़की से गलती हो जाए तो कसूर गलती का है यार मैं तो कहते हूँ कोरोना में इतनी दूरिया ना बनाए। कितनी दूरिया? कि आपका बाबू किसी और की काबू में आजाए। 10% लोग लोकी को रोटी के साथ खाते हैं पर 90% लोग लोकी को लाचारी, बेबसी और मजबूरी के साथ खाते हैं। वैसे भाईया, आप किस के साथ खाते हैं? फातिम, बीवी घर में ना होतो, तो घर खाने को दोड़ता है। ओ बीवी घर में होतो, तो बीवी खाने को दोड़ती है। ये सही बताया फातिम भाईया। अगर पत्मी पर बस ना चले, तो ट्रक चला के देख लो। दोस्तों, मैं आपको एक साहरी अर्ज कर रहा हूँ, शुकर है। नहीं भाईय साब, बिप्पी है मेरे को। मोहबत कभी कम नहीं होती, बस बाबू बदल जाते हैं। हुआ है घरा बुट घरा च। प्लाइभा जाते हैं।